बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप सब? मैं हूं ijaz Ansari और आप देख रहे हैं ijaz Ansari food secrets। अल्लाह बरकत दे आपके खानों में, आपके रिज़्क में, आपके ज़ायक़ में। तो मेरे प्यारे दोस्तों, makki ki roti खाना सभी को पसंद होती है, लेकिन ये बनानी बहुत मुश्किल होती है। इसका जो पेड़ा है वो मुश्किल होता है, इसकी रोटी टूट जाती है। तो मैं आज आपको एक ऐसा तरीका बताऊँगा कि बग़ैर पेड़ा बनाए, बग़ैर आटा गूंदे आप ये क्रिस्पी सा मकई का पराठा बना सकते हैं। चलें जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अब हमेशा से जो मैं कहता हूँ, आज मैं आपको करके भी दिखाऊंगा कि किस तरह से आटे को छाना जाता है। तो सबसे पहली और बात, जब भी आपने मक्की का आटा लेना है ना, तो इसको अच्छी तरह देख के लेना है। ये वाइट वाइट नहीं, इस तरह का होना चाहिए, गोल्डन सा, ठीक है। अगर ये वाइट वाइट हुआ तो समझ ले इसमें आटे की या मैदे की मिलावट है, ठीक है। तो उसके बाद आपने अच्छे से छान लेना है। याद रखिएगा, मैदा आटा या मक्की का आटा जो भी है, जब भी आप मार्केट से ले, जितना भी नीट एंड क्लीन हो, कभी भी छानने के बगैर आपने यूज़ नहीं करना, ठीक है। ये कंपलसरी होता है। उसके बाद बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम खूबसूरत सा एक बॉल लेंगे, उसमें इस आटे को हम ऐड कर देंगे। ये लें जी। और इस आटे की ख़ास बात ये है कि ये बहुत ही हेल्दी होता है एज़ कंपेयर टू जो हम गंदम का आटा या मैदा वगैरह यूज़ करते हैं। बहुत सारे इसके हेल्थ बेनिफिट्स होते हैं। चलें जी, अब इसके टेस्ट को स्टेबल स्टेबल करने के लिए थोड़ा सा इसमें हाफ टी स्पून हम नमक ऐड कर देंगे। एक कप मैंने यहाँ पे मक्की का आटा लिया है। अब इसकी मिक्सिंग करेंगे, उसमें कर देंगे ऐड पानी को और इसका एक बैटर सा हम बना लेंगे। बैटर बहुत पतला या गाढ़ा नहीं होना चाहिए, बस आपने मीडियम सा बनाना है। इस Recipe में अब एक प्रॉब्लम होती है कि पैनकेक्स अक्सर लोगों से टूट जाते हैं। वो क्यों टूट जाते हैं मैं आपको अभी बताऊंगा, तो वीडियो को आपने कंप्लीट देखना है। तो ये लें जी, हमने एक इसका बैटर सा बना लिया है। ये लें जी, ना ये पतला है ना गाढ़ा, मैं आपको चम्मच से दिखाता हूँ, इससे आपको आसानी होगी समझने में। ये लें जी, ठीक हो गया। अब हमें चलिए इसको साइड पे करते हैं। एक खूबसूरत सा पैन चाहिए, तो बिस्मिल्लाह पढ़ते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हल्का सा मैंने इसको ग्रीस कर लिया था और इसके ऊपर हम पोर कर देंगे इस बैटर को। और उसके बाद हम किसी भी चम्मच या किसी भी कटोरी के साथ इसको हमने इस तरह से प्लेन कर देना है, शेप दे लेनी है। याद रखिएगा, अगर हम इसको बहुत पतला किया ना तो शेप तो ऑटोमेटिकली बन जाएगी, लेकिन फिर हमारा ये जो रोटी है ये क्रिस्पी नहीं बनेगी। अब हम इसको चम्मच के साथ इस तरह से इसकी गुलाई जो है वो सही कर लेते हैं। लो फ्लेम के ऊपर आपने ये काम करना है ताकि आप इसको सही से शेप दे सकें। ठीक हो गया। चलें जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हमने बेहतरीन तरीके से इसको शेप दे दी है और उसके बाद आपने इसको पलटना कब है, ठीक है। जब इसका कलर चेंज हो जाएगा ना तब हमने इसको पलटना है। थोड़ा सा कुकिंग ऑयल या घी इस्तेमाल कर लेते हैं, अगर देसी घी इस्तेमाल कर लें तो सुबहान अल्लाह। तो हमने क्या करना है, जब ये थोड़ा सा इस तरह से हार्ड हो जाएगा, ये पैन को छोड़ देगा, फिर हमने इसको पलटना है। जिस अगर इन केस ये आपसे टूटे तो आप इसके अंदर एक अंडा ऐड कर सकते हैं। दो कप जो आटा है ना उसमें एक अंडा काफ़ी होगा। अगर एक कप आटा है तो आप उसमें एक हाफ अंडा यूज़ कर सकते हैं। उससे क्या होगा, ये टूटेगा नहीं। इन केस फिर भी आपसे टूटे, ये अंडा आप यूज़ नहीं करना चाहते तो थोड़ा सा आप इसमें मैदा यूज़ कर सकते हैं, तीन से चार टेबल स्पून। तो इसी तरह हम सभी पैनकेक्स जो हैं, सभी जो पराठे हैं उनको बना लेंगे। उसके बाद बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, तो माशाअल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह, देखें जी मेरे अल्लाह की शान, उसकी रहमतें नेमतें और बढ़ते जो उसने हमारा तो हमारे खाना में तो प्यार दोस्तों makki ki roti तैयार है। इसी तरह पेन पैनकेक की Recipe के लिए, आलू के पराठे की Recipe के लिए, मूली के पराठे Recipe के लिए yummy tasty Recipes के लिए हमारे चैनल के वीडियो सेक्शन में जाइए। दुआ में याद रखिए अगली वीडियो तक। अल्लाह हाफिज़।